हेलो मेरे प्यारे दर्शकों, आज 7Stars Auspicious Bhojan Recipe में मैं अनीता भावनानी लाई हूँ multigrain homemade atta। और ये multigrain homemade atta में मैंने पूरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सब मेजर लिखे हैं, आप ज़रूर पढ़ के बनाइए। तो ये multigrain atta में जो मैंने होममेड बनाया है, इसमें तिल और जीरा और नमक डाल के रखा था मैंने। अभी मुझे सिर्फ पानी से आटा गूंदना है और इस तरह से जो हम पराठे स्टाइल का आटा गूंदते हैं, वो आटा गूंदने के बाद 10 मिनट्स हमको रेस्ट देना है। ऊपर से हल्का सा oil डाल के 10 मिनट्स रेस्ट करेंगे ना, तो ये आटा अच्छा सॉफ्ट हो जाएँगे और ये तिकोना पराठे अच्छे बनेंगे। मैंने 50-50 ग्राम्स के पेड़े बनाए हैं और इस तरह से मैं इसको फिंगर से प्रेस करके ड्राई गेहूँ के आटे से मैं थोड़ा ऊपर सूखा लेती हूँ रोल करने के लिए। और जैसे हम रोटी बेलते हैं, रोल करते हैं, वैसे उसको पूरा बड़ा रोल करना है, पूरी अच्छी रोटी जैसा शेप बड़ा करना है, पतला भी नहीं मोटा भी नहीं, मीडियम करना है। ये देखिए इस तरह से मैं जो कर रही हूँ वैसे करना है। और ये multigrain atta पौष्टिक तत्व से भरपूर होता है, जो सेहत के लिए बहुत उपयोगी होता है। तो आप ये ज़रूर एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पढ़िए। अभी मैं इसमें 1/4 हाफ टी स्पून तक इसको oil डालती हूँ। आपके ऊपर है कितना oil डालना है, अगर आपको ज़्यादा चाहिए तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हो, आपके डिपेंड आपकी चॉइस है। और ये इस तरह से अच्छे से तेल डाल के मैं बीच में ऐसे नाइफ से कट करके इस तरह से फर्स्ट फोल्ड करती हूँ। ये सेकंड फोल्ड हुआ। अभी जो यहाँ पे है ऊपर लेके थर्ड फोल्ड करती हूँ। इस तरह से फिंगर से मैं प्रेस कर रही हूँ और इस तरह से जैसे हम समोसे को प्रेस करते हैं वैसे इसके ये भी प्रेस किया। और ये ड्राई पाउडर से मैंने गेहूँ के आटे से मैंने उसको ड्राई से आगे पीछे पूरा स्प्रेड स्प्रिंकल करके धीरे धीरे अभी रोल करना है, नहीं तो पूरा लेयर्स एक में एक चिपक जाएगा। तो इसको अभी धीरे धीरे बड़ा करती हूँ triangle shape में। ये देखिए मैं हल्का, मेरा हाथ है और मैं हल्का हल्का रोल करके बड़ा करती जा रही हूँ, पर इसको आराम से करना है, नहीं तो जो इतना हमने लेयर्स की वो सब दब जाएँगे तो टेस्ट में चेंज आ जाएगा। तो इस तरह से अभी मेरा ये एक इतना बड़ा पराठा रेडी हो गया है।
और ये तवे पे रखा है। फ्रेंड्स, ये multigrain atta जो मैंने घर में आटा पिसवाया है, एक लेडी घर में पीस के देती है, वो बहुत ये हमारी हेल्थ के लिए अच्छा है। प्रोटीन्स, विटामिन्स, मिनरल्स, फाइबर मिलता है। हमें इसकी आदत रखनी चाहिए। हफ्ते में दो बार ये बनाना चाहिए। देखो मैं इसे घुमाती जा रही हूँ और मीडियम टू फ्लेम से, बहुत हाई फ्लेम नहीं रखना है। और इस तरह से हल्का गुलाबी, बहुत गुलाबी, लाइट लाइट है, तो मैंने इसे इस तरह से वन फोर्थ टीस्पून जितना oil डाल के अभी पोजीशन डायरेक्शन चेंज करके देखो इस तरह से मैं खुरपी से घुमाती घुमाती जा रही हूँ और one fourth teaspoon again oil दूसरी साइड भी लगा रही हूँ। और इसका देखिए मैं इस तरह से खुरपी से प्रेस हल्का हाथ रख रही हूँ। ये देखो कितना अच्छा पिंकिश कलर आया है। ओवर कुक ओवर सेकाई नहीं करनी है, नहीं तो पूरा विटामिन्स का कोई मीनिंग नहीं रहेगा, तो पूरा विटामिन्स ख़त्म हो जाते हैं। तो देखिए मेरा फर्स्ट पराठे रेडी हो गया। ऐसे करके मैं सब तिकोना पराठा बनाऊंगी। ये देखिए इस तरह से हल्का गुलाबी होना चाहिए। ये अभी अच्छा सा देखिए मैं पूरा साइड्स करके चेक कर रही हूँ, कहीं कच्चापन भी नहीं होना चाहिए, ओवर कुकिंग भी नहीं होना चाहिए। ऐसे करके यहाँ जाली में रखती जाती हूँ एक एक करके, और जब भी दूसरा करूँगी तो पहला वाला मैं डिब्बे में डालती जाऊँगी। ऐसे करके मैंने सब बना दिए हैं। ये देखिए आप भी बनाइए, लाइक शेयर कमेंट कीजिए, आप ज़रूर बनाइए। और फ्रेंड्स ये बहुत healthy होता है, आप रायते के साथ खा सकते हो, अचार के साथ खा सकते हो। ये बहुत tasty होता है। लाइक शेयर कमेंट कीजिए।